Hello फ्रेंड्स, इस video में हम आपको आज बताएंगे आप अपने Laptop ko kaise chalaye। तो इस video को आप शुरू से लास्ट तक देखते रहें, तो इसमें सारी जानकारी हम आपको देंगे। तो फ्रेंड्स चलिए हम शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पे देख लेते हैं, ये देखिए एस ई एस सी लिखा हुआ है, इसको बोलते हैं एस्केप बटन। तो एस्केप बटन से क्या होता है, तो कोई भी आपका फोल्डर खुला रहेगा, डायरेक्ट फोल्डर खुला रहेगा, तो एस्केप से आप उस फोल्डर को यहाँ से बंद कर सकते हैं। तो ये तो रही पहली की की जानकारी। अब हम आपको बताएंगे एफ वन की। तो एफ वन से क्या होता है फ्रेंड्स, तो एफ वन से आपको क्या करना है, यहाँ पे देख रहे हैं एफ एन। तो एफ एन को और एफ वन को जब आप प्रेस करते जाएंगे, प्रेस करते जाएंगे तो आपकी Computer की ब्राइटनेस कम होगी, और धीरे-धीरे अगर करेंगे तो पूरी ब्राइटनेस कम हो जाएगी। तो अब चलते हैं एफ थ्री के तरफ, इससे क्या होगा। तो ये देख रहे हैं एफ एन, आप जो देख रहे हैं एफ एन पे और एफ थ्री पे जब आप प्रेस करेंगे तो इससे क्या होगा कि आपकी Computer की ब्राइटनेस ज़्यादा होगी। तो ये तो हुई एफ थ्री की बात है। इसके बाद यहाँ देखिए, यहाँ पे आप देख रहे हैं एफ फाइव। एफ फाइव को अगर आप डायरेक्ट प्रेस करते हैं तो आपकी Computer जो है रिफ्रेश होंगी। जैसे कि आप देख रहे हैं एफ फाइव जैसे आप प्रेस करेंगे तो यहाँ पे रिफ्रेश होती हैं। ये देखिए यहाँ पे हम जितना बार प्रेस कर रहे हैं तो आपकी Computer या Laptop रिफ्रेश होंगी। इसके बाद फंक्शन आता है, यहाँ पे एफ टेन देख रहे हैं। एफ टेन से क्या होगा कि आप अपने वॉल्यूम को म्यूट कर देंगे, वॉल्यूम बंद हो जाएंगी। अगर कोई भी, अ, video देख रहे हैं या किसी तरह का ऑडियो सुन रहे हैं तो एफ टेन प्रेस करते ही आपकी वॉल्यूम बंद हो जाएगी। इसके बाद आता है एफ इलेवन। एफ इलेवन से क्या होता है कि वॉल्यूम आप कम करेंगे, जैसे इसको, अ, प्रेस करेंगे आपकी वॉल्यूम आवाज़ जो है वो कम होगी। इसके बाद आता है एफ ट्वेल्व। तो एफ ट्वेल्व से क्या होता है कि एफ ट्वेल्व से आप अपने Laptop की वॉल्यूम को ज़्यादा करेंगे, जितना बार इसको प्रेस करेंगे उतना इससे ज़्यादा वॉल्यूम होगी। तो ये तो हुई, अ, एफ ट्वेल्व की बातें। इसके बाद नेक्स्ट हम चलते हैं, यहाँ पे वन देख रहे हैं, टू देख रहे हैं। तो अगर आप जैसे वन प्रेस करते हैं तो वन हमारी प्रेस होगी, टू प्रेस करते हैं तो टू हमारी प्रेस होगी, तीन प्रेस करते हैं तो तीन हमारी प्रेस होगी। तो हमारा इसमें टाइप होते जाएगा। तो चलिए हम कुछ आपको, अ, बताते हैं। और उसके बाद टू के ऊपर आप देख रहे हैं यहाँ पे कुछ चीज़ें, वो क्या चीज़ें हैं, जैसे कि आप देख रहे हैं एडिरेट। एडिरेट को हम कैसे लिखेंगे, तो सबसे बड़ी बात है, जैसे कि हम वन को तो लिख दिए, यहाँ पे आप देख रहे हैं वन लिखा गया। अब हम टू भी लिख दिए, चलिए टू लिख दिए, टू यहाँ पे हम प्रेस किए, लिखा गया। लेकिन अब हम एडी रेट को कैसे लिखेंगे? तो फ्रेंड्स एडी रेट लिखने के लिए आपको क्या करना है, शिफ्ट यहाँ जो देख रहे हैं शिफ्ट और टू प्रेस करेंगे तो एडी रेट हम यहाँ पे लिख देंगे, टाइप कर देंगे। इसके बाद फिर से शिफ्ट के साथ जो भी बटन हम डाल प्रेस करेंगे ऊपर वाली लिखा टाइप होते चली जाएगी। जैसे कि शिफ्ट और थ्री हम जैसे प्रेस करते हैं तो हैज़ लिखा गया। इस तरह से ऊपर जो नंबर के ऊपर जितना भी कुछ बना हुआ है, एंड है या माइनस है प्लस है जो भी है, देख रहे हैं माइनस प्लस जो भी है, शिफ्ट के साथ जब प्रेस करेंगे तो वो आप लिख सकते हैं। इसके बाद आपको कैप्स लॉक के बारे में हम आपको बता दें। कैप्स लॉक क्या है, जैसे आप कोई चीज़ टाइप कर रहे हैं तो जैसे आप कैप्स लॉक लगा देंगे तो सारी चीज़ें कैपिटल में टाइप होंगी और कैप्स लॉक फिर बंद कर देंगे तो स्मॉल। अगर कैप्स लॉक के झंझट से आपको बचना है तो आप क्या करना है, जैसे कि कैप्स लॉक और जैसे कि कैप्स लॉक से बचना है तो आपको क्या करना है, कोई भी चीज़ें टाइप करना है, जैसे कि यहाँ पे आप देख रहे हैं। तो फ्रेंड्स कैप्स लॉक के झंझट से बचना है तो आपको जैसे टाइप कर रहे हैं तो शिफ्ट के साथ कोई भी प्रेस, कोई भी बटन को प्रेस करेंगे तो वो स्मॉल टाइप होते जाएगा, इस सॉरी कैपिटल टाइप होते जाएगा, ऐसे स्मॉल टाइप होगा। और शिफ्ट के साथ कोई भी बटन को प्रेस करेंगे ए बी सी डी तो वो कैपिटल में टाइप होता जाएगा। तो गाइज एक बात और, कीबोर्ड में कितने बटन होते हैं? तो कीबोर्ड में आपको 104 टोटल बटन होते हैं। तो ये जो आप देख रहे हैं विंडो, तो विंडो का क्या फंक्शन है, तो विंडो के फंक्शन को हम आपको बताने वाले हैं। विंडो जैसे कि कोई भी यहाँ पे जैसे आप शट डाउन करते हैं तो बहुत सारी चीज़ें जो खुल के आती हैं, तो जैसे आप विंडो पे प्रेस करेंगे तो ये देखिए ये सारी चीज़ें खुल के आ जाएंगी। तो विंडो का तो ये हो गया। इसके बाद अल्ट का भी यूजेस हैं। इसके बाद आप देख रहे हैं यहाँ पे बैक स्पेस। बैक स्पेस क्या है, कोई भी चीज़ आप जब टाइप करते हैं तो बैक स्पेस पे प्रेस करेंगे तो वो डिलीट होते जाएगा, कट जाएगा। और डिलीट का आपको हम बता दें, डिलीट का भी क्या है, यहाँ आप देख रहे हैं डिलीट, किसी भी सेलेक्ट, किसी भी चीज़ों को सेलेक्ट करके जब हम डिलीट करते हैं तो डिलीट हो जाती हैं। इसके बाद यहाँ पे आप देख रहे हैं स्पेस, जब कोई भी चीज़ हम टाइप करते हैं और टाइप करने के बाद उसमें गैप थोड़ा चाहते हैं तो स्पेस देंगे तो गैप हो जाएंगी। इसके बाद क्या है, शिफ्ट, शिफ्ट आप देख रहे हैं, शिफ्ट से, शिफ्ट का एक और फ़ायदा क्या है कि इसका यूज़ है, शिफ्ट का ये यूज़ है कि कोई भी चीज़ जब हम टाइपिंग करते हैं तो टाइप करने के बाद जब हम शिफ्ट प्रेस करते हैं तो हम नीचे चले आते हैं, नीचे आ जाते हैं। इसके बाद आप देख रहे हैं यहाँ पे पेज अप और पेज डाउन। जैसे कि कोई भी वीडियो हम देखते हैं तो वीडियो पेज अप कर देते हैं तो नेक्स्ट वीडियो पे चले जाते हैं और पेज डाउन करते हैं तो बैक वीडियो पे चले आते हैं। तो इस तरह से आप एक हमने छोटी सी वीडियो में आपको समझाने की कोशिश की कि आप कैसे लैपटॉप को चलाएंगे। इस तरह की और भी लॉन्ग और लॉन्ग इन्फो इन्फॉर्मेशन के साथ और भी वीडियो हम आप लोगों के लिए बनाएंगे। अगर कमेंट करते हैं किस टॉपिक पे आपको वीडियो चाहिए तो हम ज़रूर आपके लिए वीडियो बना देंगे। तो गाइज़ उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो ज़रूर अच्छी लगी होगी। अगर ये वीडियो अच्छी लगी तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाइक करें ताकि इस तरह की और भी वीडियो को हम आप लोगों के लिए लेकर आते रहें। तो गाइज़ फिर मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए गाइज़ बाय बाय।